नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। चर्चा करेंगे कैसे दुनिया के अंदर एक नए युद्ध की शुरुआत लगभग लगभग हो चुकी है। अभी हमने देखा था रसिया और यूक्रेन आपस में युद्ध कर रहे हैं और साथ में इजराइल लगा हुआ है हमास के साथ युद्ध में, हमास कहें या फिर फ़लस्तीन कहें। और अब अमेरिका ने अपने चार सहयोगी देशों के साथ मिलकर अमेरिका सहित पाँच देशों ने यमन पर हमला किया है। अब ये हम यमन पर हमला आखिर क्यों किया गया है, क्या इसके मायने हैं, इसको आज के सेशन में हम विस्तार पूर्वक समझने वाले हैं। इजरायली समझकर भारत आ रहे जहाज का अपहरण कर लिया गया था, ये खबर हमने आपके साथ साझा की थी। और इसी प्रकार की और भी खबरें हमने आपके साथ साझा की हैं कि किस प्रकार से लाल सागर वाला जो समुद्री मार्ग है उसके अंदर जो जहाज हैं आने जाने वाले, उनको किस प्रकार से टारगेट किया जा रहा है हूती विद्रोहियों के द्वारा। समझते हैं थोड़ा सा मैप के माध्यम से कि चर्चा आखिर हम कर कहाँ के रहे हैं। तो आप देखते हैं ये विश्व का मैप, आपको यहाँ अमेरिका दिखाई देता है। अब अमेरिका जो है आ जाता है अपने समुद्री जहाज लेकर यहाँ पर। आपको एक छोटा सा देश यहाँ दिखाई देता है यमन, जो कि अरब सागर, भारत के जो पश्चिम में अरब सागर है, पश्चिम में अरब सागर में यमन जो है वो एक देश है। अब अमेरिका इतनी दूर से यहाँ पर क्यों पहुंचा, तो अमेरिका किस प्रकार से पूरी दुनिया को आज अपनी बापौती मानता है और उसके ऊपर अपना कंट्रोल करता है। पूरी दुनिया को कुछ क्षेत्रों के अंदर डिवाइड किया गया है। जैसे किसी दे, कोई देश होता है, भारत के अंदर भी हमने अपनी अलग अलग कमांड्स डिस्ट्रीब्यूट की हुई हैं, चाहे वो हमारी ईस्टर्न थिएटर कमांड हो, वेस्टर्न कमांड हो, चाहे नॉर्थ कमांड हो, सेंट्रल कमांड हो। इंडिया को, सिर्फ इंडिया को डिवाइड करने के लिए हमने किया है, लेकिन अमेरिका ने इसी तरह की कमांड्स में पूरी दुनिया को डिवाइड किया हुआ है और पूरी दुनिया के अंदर एट ए टाइम हर समय अमेरिका की फोर्सेस उपस्थित रहती हैं और उन्हीं फोर्सेस के द्वारा यमन के ऊपर हमला कर दिया गया है। थोड़ा सा जूम करते हैं मैप को और समझते हैं कि जिस क्षेत्र की हम चर्चा कर रहे थे, जो ये क्षेत्र हमने अभी देखा था, इसके अंदर क्या डिस्प्यूट है, आखिर क्या है। तो जूम करने के बाद हम देखते हैं आपको ये अरब सागर दिखाई देता है। अरब सागर से जब आप चलते हैं सीधे हाथ की ओर तो आपको भारत दिखाई देगा। अब यहाँ, अब ये जो है एक बहुत ही बेहतरीन विश्व का एक व्यापारिक मार्ग है, बहुत बड़ा व्यापार विश्व का इस मार्ग से होता है। यहाँ आपको दिखाई देता है भूमध्य सागर, जो कि यूरोप से कनेक्ट करता है। यूरोप से कनेक्ट करने के बाद यहाँ है सुएज कैनाल, मिस्र के अंदर सुएज जो नहर है, सुएज कैनाल है, इसके अंदर से जो व्यापारिक जहाज हैं, चाहे वो तेल लेकर जाते हैं आते जाते हैं, या फिर वो कंटेनर्स लेकर आते जाते हैं, वो यहाँ से निकलते हैं, प्रवेश करते हैं लाल सागर के अंदर। और लाल सागर से आने के बाद एक जगह है, स्ट्रेट है, ये इसको जाना जाता है बाब ए मंडल स्ट्रेट के नाम से। बाब ए मंडल होते हुए, गल्फ ऑफ अदन होते हुए, ये अरेबियन सी में इंडिया होते हुए चले जाते हैं सीधे जो हमारे आसियान देश हैं उनकी ओर, या फिर गल्फ ऑफ ओमान होते ही वो पर्शियन गल्फ तक जहाज जो है जाते हैं। और इसी जगह पर आपको ये देश दिखाई देगा, ये है यमन। यमन जो कि पूरी तरह से यहाँ पर विद्रोही लोग रहते हैं, हूती विद्रोही यहाँ पर रहते हैं जो कि ईरान के समर्थन वाले माने जाते हैं। और यही लोग जब से इजराइल और हमास के बीच में युद्ध हुआ है, आप देखते हैं अब तक जो इजराइल वाला कन्फ्लिक्ट चल रहा था वो यहाँ चल रहा था। इजराइल के अंदर छोटी सी आपको जगह दिखाई देगी, यहाँ पर गाजा पट्टी, इन दोनों के बीच में युद्ध चल रहा था। इसी युद्ध के चलते जितने भी जहाज या तो इजराइल से किसी प्रकार का वास्ता रखते हैं उनको यहाँ पर यमन के द्वारा मारा जा रहा था, उनको जो है बंधक बनाया जा रहा था, क्योंकि यमन खुले तौर पर इजराइल का समर्थन कर रहा था। ईरान, हालाँकि ईरान की कठपुतली है ये हूती विद्रोही, ये अपना इजराइल को समर्थन देने के लिए समुद्र के अंदर तैनात हुआ करते थे और लंबे समय से अमेरिका के जो जहाज थे वो भी इस लाल सागर में आकर तैनात हो चुके थे और यहाँ पर गश्त की जा रही थी इनके द्वारा। अमेरिका को भी एक मौके की ही तलाश तलाश थी, एक बहाना चाहिए था कि एक बहाना हमें मिले और यमन के अंदर हम इन विद्रोहियों का नाश कर दें, और एक बहाना अमेरिका को मिल गया, क्योंकि यमन ने अमेरिका के ही एक जहाज के ऊपर कब्जा कर लिया या फिर हमला कर दिया था। अब जो गलती इनसे हुई है इसी के चलते हमला इनके ऊपर कर दिया गया है। न्यूज़ आप देखते हैं, US UK strike Iran backed Houthi targets in Yemen after Red Sea attacks. लाल सागर के अंदर जो जहाज़ों पर हमले हुए हैं इसके बाद इनके ऊपर अमेरिका ने अपने चार सहयोगी देशों के साथ मिलकर हमला कर दिया है। हालाँकि अपने लगभग 20 सहयोगी देशों के साथ यहाँ पर यह पेट्रोलिंग कर रहा था अमेरिका, जिससे कि यह पूरा व्यापारिक मार्ग जो है वो सुरक्षित रूप से, निर्बाध रूप से चलता रहे। लेकिन उसके बावजूद जब हमला किया गया है तो उन अमेरिका के द्वारा कहा गया है कि जो 20 देश पेट्रोलिंग कर रहे थे उनका इससे कोई लेना देना नहीं है, बल्कि अमेरिका की जो एक सेंट्रल कमांड है उसने ये हमले अपने चार देशों के साथ मिलकर किए हैं। अब भारत जो है वो, भारत ने भी इस क्षेत्र की रक्षा के लिए अपने जहाज डिप्लॉय किए हुए हैं, क्योंकि भारत बोलता है कि हम हिंद महासागर के अंदर सबसे ज़्यादा ताकत रखते हैं और साथ में जो व्यापारिक मार्ग है इसकी सुरक्षा करना भारत की भी जिम्मेदारी है। अब भारत के अंदर हमने देखा था सोमालिया के सोमालिया के लुटेरे, जो नीचे आप देश देखते हैं, एक सोमालिया है, जिबूती है, इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से जाना जाता है। यहाँ सोमालिया जो है, यहाँ के भी समुद्री लुटेरे बड़ी मात्रा में यहाँ पर एक्टिवेट रहते हैं इस क्षेत्र के अंदर। लेकिन सोमालिया के जो समुद्री लुटेरे हैं, ये लुटेरे हैं पूरी तरह से, और ये इस प्रकार से हमले जहाज के ऊपर नहीं करते हैं, बल्कि ये जाते हैं जहाज के कैप्टन वगैरह को बंधक बनाते हैं और जहाज को लाकर अपने यहाँ खड़ा कर लेते हैं और बदले में मांगते हैं ये रैंसम, थोड़ा सा पैसा मांगते हैं और पैसा लेकर ये छोड़ देते हैं। पिछले दिनों एक खबर हमने देखी थी कि भारत के द्वारा किस प्रकार से अपने जहाज को सोमालिया के समुद्री लुटेरों से बचाया गया था, जिसके चलते अब सवाल मन में आएगा कि भारत ने ही इनके यमन के खिलाफ या कहें कि हूती विद्रोहियों के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं ले लिया? तो हूती विद्रोही जो हैं वो हैं पूरी तरह से ईरान के समर्थन में। यदि भारत कोई कार्यवाही हूती विद्रोहियों के ऊपर डायरेक्ट करता है तो ऐसा समझा जाता दुनिया के अंदर कि इजराइल का समर्थन भारत कर रहा है या फिर भारत अब खुलकर इजराइल के समर्थन में आ चुका है, जिससे जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस भारत के विरोध में या कहें कि भारत को नेगेटिवली इंपैक्ट करने के चांसेस थे। इसी के चलते हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर साहब, अमेरिका के विदेश मंत्री जो हैं, इनको जो है सेक्रेटरी बोला जाता है, एंटनी ब्लिंकन, इनके साथ मुलाकात करते हैं और इन्हें बताते हैं कि भैया आप यहाँ जो सिस्टम है पूरा यमन वाला, इनको आप हैंडल कर लीजिए, सोमालिया वगैरह वाले जो लुटेरे हैं उनको हम हैंडल कर लेंगे। जैसे ही बहाना मिलता है अमेरिका को, तुरंत हमला कर दिया जाता है। रेड सी वाला जो ये रूट है, कितना महत्वपूर्ण ये रूट है, तो हर साल लगभग 250 से 240 बिलियन डॉलर का जो एक्सपोर्ट है सिर्फ इंडिया का ही इस रास्ते से किया जाता है। About 12 percent of global trade passes through canal, 12 percent का जो ग्लोबल ट्रेड है वो इसी रास्ते से होकर निकलता है। अब ये हमला कितना गंभीर होगा जो किया गया है यमन के ऊपर, हूती विद्रोहियों के ऊपर, कि ये जो लाखों की संख्या की भीड़ है वो इस हमले के विरोध में उतर जाती है। आप इस भीड़ को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये जो जनमानस खड़ा हुआ है इसको देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कोई छोटा मोटा हमला नहीं है। हालांकि ज़्यादा लाइमलाइट इसकी नहीं बटोरी गई है सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन फिर भी हमला ये बहुत बड़ा हुआ था, जो कि तस्वीरों के माध्यम से हम समझ सकते हैं। अब यमन को थोड़ा सा इंटरनली हम समझने की तो समझने का प्रयास करते हैं कि यमन के अंदर क्या चलता है। माना जाता है कि ईरान के द्वारा जो समर्थन प्राप्त हूती मिलिटेंट्स हैं वो इस वाले पार्ट पर कब्जा रखते हैं ईरान के इसके यमन के अंदर। और दूसरा जो समुदाय सऊदी अरब के समर्थन से चलता है यहाँ पर वो है हदी। हूती और हदी आपस में यहाँ लड़ते रहते हैं। हूतियों के द्वारा जो मेन महत्वपूर्ण स्ट्रेटेजिक लोकेशंस हैं यमन के अंदर, उन पर कब्जा रखा जाता है और हदी जो हैं वो भी यहाँ पर इन क्षेत्रों के अंदर ऑपरेट रहते हैं और लड़ाई इन क्षेत्रों के अंदर चलती रहती है। बाकी का क्षेत्र माना जाता है कि किस किसका कब्जा है इस पर ज़्यादा या किसका नहीं है, इन चीज़ों का पता नहीं चल पाता है। लेकिन यहाँ की राजधानी जो है सना, वो पूरी तरह से हूतियों के ही कंट्रोल में रहती है और हूती लगातार पूरी दुनिया को, रूट को परेशान करने के लिए ईरान के इशारे पर कुछ भी करते रहते हैं। Houthi attacks rocking rocking Red Sea की हूतियों के जो अटैक हैं वो लाल सागर को, लाल सागर का जो ट्रेड है उसको पूरी तरह से हिला रहे हैं और लगता ऐसा था कि बहुत जल्द जो लाल सागर का ट्रेड है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। आप देखते हैं global trade falls amid Houthi Houthi attack on Merchant ships in Red Sea, लाल सागर के अंदर जो मर्चेंट शिप हैं उन पर जो हमले किए गए उससे पूरा ग्लोबल ट्रेड प्रभावित हो रहा था। ये आप तस्वीर देखते हैं जो कि दिखाती है शिपिंग रूट्स को, जो किसी समय यूरोप से होकर इस रास्ते जो हमने अभी देखा था बहुत बड़ी मात्रा में समुद्री जहाज ट्रेवल करते हैं, स्ट्रेट ऑफ मलक्का होते हुए चाइना तक जाते हैं और ये आसियान कंट्रीज तक जाते हैं। अब जो महज 10 दिनों के अंदर देखा गया था कि यहाँ आपको इतने सारे जहाज जो दिखाई देते हैं ये डॉट के माध्यम से, यहाँ पूरे क्षेत्र में एक भी जहाज नहीं था। इस पूरे क्षेत्र में सारे जहाज खाली हो चुके थे और यहाँ से होते हुए ज़्यादातर जहाज ये दूसरा वाला जो रूट है जिस रास्ते होकर वास्को डिगामा भारत आया था, केप ऑफ गुड होप होते हुए, उस रास्ते को जहाज़ों ने लेना शुरू कर दिया था और ये क्षेत्र जहाज़ों से पूरी तरह से खाली हो चुका था। और यही थी सबसे बड़ी चिंता की बात। Shipping companies avoid Red Sea after Houthi attacks. Shipping कंपनियों ने अवॉइड करना शुरू कर दिया था इस रेड सी को। यूएस वॉर्न हूती, अमेरिका ने हूती को, हूतियों को धमकी भी दी थी to cease attacks on Red Sea vessels की लाल सागर के हो, लाल सागर से होकर जो वेसल्स निकल रहे हैं उनके ऊपर आप हमले मत कीजिए, अगर करते हैं फेस पोटेंशियल मिलिट्री एक्शन के हम आपके ऊपर मिलिट्री एक्शन लेंगे। लेकिन फिर भी जो हूती हैं वो नहीं मानते, कहते हैं just a beginning Houthi rebels attack US ship. America का एक जहाज इसके ऊपर ये कर देते हैं हमला जो कि इजराइल के साथ बाउंड था, रेड सी के अंदर हमला कर दिया जाता है और इस हमले के बाद से ये निकल कर आते हैं और बोलते हैं हूती से attack against US ship was for provide providing support to Israel. मतलब कुल मिलाकर इन्होंने जो बताया कि हमने क्यों किया अमेरिका के ऊपर हमला, क्योंकि अमेरिका जो है वो इजराइल की मदद कर रहा है और अमेरिका अगर इजराइल की मदद करेगा तो हम अमेरिका के जहाज़ों को निशाना बनाएंगे। ये आते हैं मीडिया के सामने छा जाते हैं, कहते हैं, और उसके बाद इनकी जो हालत हुई है उसी की आज इस सेशन के अंदर हम चर्चा कर रहे हैं। अमेरिका और ब्रिटेन की सेना ने यमन में हूती विद्रोहियों के नियंत्रण वाले इलाकों पर हमले कर दिए हैं। बीबीसी ने अमेरिकी एयरफोर्स के हवाले से बताया है कि हमले 16 लोकेशंस में 60 टारगेट्स पर किए गए हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने हमलों के आदेश दिए थे, इसके बाद हूतियों के खिलाफ कार्रवाई शुरू हुई। बाइडन ने कहा, यमन में हूती विद्रोहियों के खिलाफ ये एक्शन हाल के दिनों में लाल सागर में जहाजों पर हुए हमले में हमले का बदला है और इस प्रकार की आतिशबाजियां रात के अंदर अमेरिका की फोर्सेज के द्वारा यहां कर दी जाती हैं। यूएस सेंट्रल कमांड के द्वारा पूरी हमले की जानकारी दी जाती है कि ईरान के द्वारा जो समर्थित हूती, हूती मिलिटेंट्स हैं उन्होंने कब कब कौन कौन से जहाजों पर हमले किए थे और इन्होंने क्या क्या कार्यवाहियां की हैं, ये सारी जानकारियां दी जाती हैं।
जो लड़ाई की कोशिश की गई थी अमेरिका के खिलाफ, उसका बदला लिया जाता है। अब थोड़ा सा समझते हैं अमेरिका आखिर पूरी दुनिया में क्यों, अमेरिका को क्या आखिर मतलब पड़ा इस क्षेत्र में अपने देश को छोड़कर, अमेरिका क्यों मर रहा है यहाँ आकर। तो अमेरिका असल में इतना ताकतवर देश है कि अमेरिका पूरी दुनिया को एक देश के, अमेरिका मानता है कि ये पूरा का पूरा मैं ही हूँ, मैं ही हूँ से मतलब पूरी फोर्सेज जो हैं क्षेत्रों की अलग-अलग रक्षा के लिए हमेशा इन क्षेत्रों में अमेरिका की तैनात रहती हैं। अमेरिका के जो जहाज हैं, चाहे वो लड़ाकू विमान हो, पानी के जहाज हो जिनके ऊपर लड़ाकू विमान रहते हैं, सारे के सारे एट ए टाइम कहीं ना कहीं समुद्र के अंदर गश्त करते हुए रहते हैं और जैसे ही जरूरत पड़ती है तुरंत ये मिलिट्री एक्शन लेते हैं। जैसे कि हमने देखा अभी जिस क्षेत्र के अंदर ये हूतियों को लड़ाई हुई है, हमने देख रहे थे यूएस सेंट्रल कमांड के नाम से इसने अपने क्षेत्र को बांटा है। ये पूरी दुनिया अमेरिका ने बांट रखी है कि ये जो है यूएस की नदर्न कमांड होगी, ये यूएस की सदर्न कमांड होगी, ये यूएस की अफ्रीकन कमांड होगी। इंडिया जिस क्षेत्र के अंदर आता है उसको यूएस की इंडो पैसिफिक कमांड जाना जाता है। पूरी दुनिया को अमेरिका ने अपनी कमांड के रूप में बांट रखा है और जब सेंट्रल कमांड की बारी आई तो सेंट्रल कमांड पहले से ही यहाँ मौजूद थी और आदेश मिलते ही इन्होंने यमन के ऊपर हमला कर दिया। 2016 के बाद से यमन में हूतियों के खिलाफ किया गया अमेरिका का पहला अटैक है। न्यूज एजेंसी राइटर्स के मुताबिक यमन में किए जा रहे हमलों में अमेरिका और ब्रिटेन की सेना के साथ ऑस्ट्रेलिया, बहरीन, कनाडा और नीदरलैंड भी हैं। पहले यमन की राजधानी सना, फिर सदा और धमार शहरों के साथ साथ ये जो प्रांत हैं इनमें हमले हुए हैं। हूती विद्रोहियों ने हमले की पुष्टि कर दी है। उन्होंने कहा है कि हमलावरों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। ये कह रहे हैं कि अमेरिका को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। इन नादानों को कोई समझाए कि अमेरिका ने पूरा अफगानिस्तान बर्बाद कर दिया, अमेरिका ने लीबिया बर्बाद कर दिया, अमेरिका ने सीरिया बर्बाद कर दिया, तुम क्या अमेरिका को बर्बाद कर लोगे? अमेरिका को क्या कीमत आखिर चुकानी पड़ेगी? थोड़ा सा समझना चाहिए कि इजराइल की जो लड़ाई चल रही है, फिलहाल इजराइल की जो लड़ाई चल रही है गाजा के अंदर, आधा गाजा इजराइल ने खा लिया है गाजा के अंदर हमास की इसी जिद के चलते। और अगर ये जिद नहीं छोड़ी गई जल्दी समय में तो पूरे के पूरे गाजा पर कंट्रोल इजराइल के द्वारा कर लिया जाएगा और इजराइल और अमेरिका के अंदर कोई ज़्यादा डिफरेंस ना माना जाए। और आने वाले समय में अगर अमेरिका को किसी प्रकार की चुनौती दी तो यमन के ऊपर भी अपनी सेना लाकर बिठा दी जाएगी। यमन में ये अटैक विमानों, जहाजों और एक पनडुब्बी के जरिए किए गए हैं। इनमें 2014 से गृह युद्ध में फंसा यमन एक बार फिर से जंग की चपेट में आ चुका है। यमन के अंदर जो अशांति हमेशा हमेशा जो रखी जाती है उसके अंदर एक तरफ ईरान और एक तरफ जो सऊदी अरब है, इसकी खींचतान के चलते रहती है। अब अमेरिका बहाना चाहता है दुनिया में अपनी मिलिट्री भेजने का, ये बहाना मिल गया है कि दुनिया में शांति स्थापित करने के नाम पर ये अपनी मिलिट्री को अब और भी ज़्यादा पूरी तरह से इस क्षेत्र के अंदर दोबारा से घुसाने का प्रयास करेगा। Ministry of foreign affairs Russia Russia निकल कर आते हैं और कहते हैं कि ये पूरी तरह से गलत किया है, हम इसकी निंदा करते हैं। तो निंदा आप करेंगे भी क्यों नहीं, क्योंकि जहां भी अमेरिका के द्वारा कोई एक्शन किया जाता है उसकी निंदा रसिया करता है, यदि रसिया कोई एक्शन कहीं करता है तो उसकी निंदा अमेरिका के द्वारा की जाती है। दोनों अमेरिका और रसिया एक दूसरे के विरोधी देश हैं। आप ये देखते हैं कि किस प्रकार से डॉक्टर जयशंकर के द्वारा फोन कॉल पर बात की गई थी अमेरिका के एंटनी ब्लिंकन से, जिसके बाद ये सारी घटनाक्रम अमेरिका के द्वारा ही निपटारा कर दिया गया है। ईएम जयशंकर, हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं जयशंकर साहब, Blinken discuss Red Sea attacks Gaza Ukraine. कुल मिलाकर रेड सी के जो अटैक्स हैं उनको फोन के ऊपर बेहतरीन वार्तालाप के जरिए डिस्कस कर लिया गया था। Secretary Blinken call with Indian external affairs minister Jaishankar, ये कॉल की जो बात हो रही है इसी की चर्चा हमने शुरुआत में की थी। इस कॉल के बाद ही इन्होंने पूरी तरह से ये सारा अंजाम घटना को दे दिया है। Indian navy warships deployed to deter pirates in Arabian Sea. Indian navy के जो वॉरशिप हैं वो भी लगातार इस क्षेत्र की रक्षा के लिए रहते हैं, लेकिन जैसा हमने देखा कि अगर इंडिया कोई हमला करता तो इसको पूरी दुनिया इंडिया को खुलकर इजराइल के समर्थन में मानला मा, आना मान लेती। भारत ने अरब सागर में अदन की खाड़ी तक करीब 10 वॉरशिप अपने तैनात कर दिए हैं। यहाँ पूरे क्षेत्र में 10 वॉरशिप तैनात कर दिए हैं। इस पर मौजूद मरीन कमांडो सोमालिया के समुद्री लुटेरों से जहाज़ों को बचाएंगे। भारतीय नौसेना ने कहा अरब सागर में कारोबारी जहाज़ों पर हमले बढ़ रहे हैं, इन जहाज़ों को समुद्री लुटेरों से बचाने और उनके ड्रोन हमले रोक हमले रोकने के लिए सोमालिया के तट से तट के पास अरब सागर और अदन की खाड़ी में डिस्ट्रॉयर्स, फ्रिगेट्स और पेट्रोलिंग बोट समेत 6 से 10 युद्धपोत भारत के द्वारा तैनात कर दिए गए हैं, जिससे कि जो व्यापार है उसकी कीमतें ना बढ़ें, व्यापार निर्बाध रूप से चलता रहे, जो बाजार के अंदर वस्तुओं की कीमतें हैं वो स्थिर हो सकें और दुनिया शांति से जी सके। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर रखिए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।